Rcb ने किया बाहर तो इस खिलाड़ी ने विजय हजारे ट्रॉफी में 10 Wicket लेकर मचाई तबाही। न्यूज से पहले अगर आप भी मानते हैं rcb 2024 का आईपीएल जीत सकती है तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को 211 सब्सक्राइबर्स पूरे कर देना और कमेंट में बताइए कौन सी टीम जीतेगी आईपीएल 2024। चलिए आगे बढ़े।
बड़े।
विजय हजारे ट्रॉफी खेली जा रही है। इस टूर्नामेंट का 108वां मैच नागालैंड और पंजाब की टीमों के बीच खेला गया। इस मैच में पंजाब की टीम ने बहुत जल्दी मैच जीत लिया, जिसका बड़ा श्रेय उनके गेंदबाजों को जाता है। लेकिन पंजाब टीम के एक गेंदबाज ने अपनी गेंदबाजी से धमाल मचा दिया। इस घातक गेंदबाज को रॉयल चैलेंजर्स बेंगलोर टीम ने इस साल रिलीज कर दिया है। अब रिलीज होने के बाद उन्होंने अपनी गेंदबाजी से उन्हें करारा जवाब दिया है। बता दें कि rcb से पहले सनराइजर्स हैदराबाद में खेलते थे। इस मैच में पंजाब टीम के गेंदबाजों ने बहुत अच्छी गेंदबाजी की, लेकिन हम rcb के जिस गेंदबाज की बात कर रहे हैं वो कोई और नहीं बल्कि सिद्धार्थ कौल। इस साल rcb टीम ने उन्हें रिलीज कर दिया है।
इस है।
इस साल बेंगलोर की टीम ने कुल 11 खिलाड़ियों को रिलीज किया है, जिसमें उनका नाम भी शामिल है। रिलीज होने के बाद उन्होंने मौजूदा विजय हजारे ट्रॉफी में नागालैंड के खिलाफ गेंदबाजी करते हुए 5 Wicket लिए हैं। इस दौरान उन्होंने 2 मेडन ओवर भी फेंके। इससे पहले उन्होंने तमिलनाडु के खिलाफ भी 5 Wicket लिए थे। आईपीएल नीलामी 2024 में लग सकती है बोली। IPL mega auction 2022 में rcb ने सिद्धार्थ कौल को 75 लाख रुपए में अपनी टीम में शामिल किया, लेकिन पिछले सीजन में उन्हें एक भी मैच खेलने का मौका नहीं मिला था। उससे पिछले सीजन में भी उन्हें सिर्फ एक ही मैच खेलने का मौका मिला था। उनके आईपीएल करियर की बात करें तो उन्होंने अब तक 55 आईपीएल मैच खेले हैं, जिसमें उन्होंने 8.69 की इकोनॉमी के साथ 58 Wicket लिए हैं। मौजूदा विजय हजारे ट्रॉफी में उनकी फॉर्म को देखते हुए इस साल ऑक्शन में कई टीमें उन पर बोली लगा सकती हैं।